हेलो दोस्तों तो आज हम बात करते हैं कि ISO dialysis कैसा होता है, इस dialysis का क्या मतलब होता है और किस लिए dialysis कराया जाता है। तो इसके बारे में हम सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो बने रहिए और इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिए।
हम medical care four thousand eight S machine के बारे की स्क्रीन पर बताने वाले हैं कि आईएसओ कैसे सेट करते हैं। तो आपको इसमें दिखाई दे रहा है, प्रोफाइल दिख रही होगी। इस प्रकार से आपको इसमें यूएफ वैल्यूज़ दिख रही है और आईएसओ वैल्यूज़ दिख रही है। दोनों में अलग अलग वैल्यूज़ सेट करते हैं जो पेशेंट के ऊपर डिपेंड करता है। जब पेशेंट का फ्लूइड ओवरलोड होता है उस कंडीशन में हमें आईएसओ वैल्यूज़ सेट करके उसका और फ्लूइड निकालना पड़ता है। इसमें आईएसओ गोल होगा, आईएसओ टाइम और आईएसओ रेट जो ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इससे जो ग्रीन लाइन दिख रही है उसको आपको सिलेक्ट करके इस पर लाना है आईएसओ गोल पे। मान लो कि अपना इसमें हम अपने 1500 सौ एम एल आपने क्या होता है आईएसओ गोल लगा दिया है। अब हम इसमें टाइम लगाते हैं तो 1500 सौ एम एल अपना आईएसओ गोल लग गया। इसके बाद टाइम आपका डेढ़ घंटे लगा देते इसमें अपन डेढ़ घंटे इसका टाइम लगा दिया है। इस प्रकार से डेढ़ घंटे टाइम लगा दिया तो इसका जो आईएसओ रेट है दोनों का निकल के आ गया एक हज़ार पर एम एल के पर आवर के हिसाब से आ गया है। इसका आईएसओ रेट हो गया है जो निकल के आ गया है ऑटोमेटिक। अब बात करते हैं इसका ये हो गया आईएसओ जो होता है वैल्यू सेट हो गई हैं और ओके बटन दबा देना है, कंफर्म बटन दबा देना है। इसके बाद आपको आईएसओ यूएफ स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको इसको स्टार्ट कर देना है, तो इससे आई ओ आईएसओ स्टार्ट हो जाएगा, जो इस प्रकार से आईएसओ स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आईएसओ और यूएफ दोनों निकल जाएं और आईएसओ निकलने के बाद इसके बाद आपका यूएफ चालू हो जाए, तो उसके लिए भी हम इस वीडियो में बता दें किस प्रकार से हम दोनों चीज़ सेट कर लेते हैं। तो इसमें इस प्रकार से सेट हो जाएगा आपका। इसमें बताते हैं यूएफ वैल्यूज़। तो इसके बाद आईएसओ स्टार्ट बंद होने के बाद डेढ़ घंटे बाद आपका क्या हो जाएगा, यूएफ वैल्यूज़ को सेट कर देते तो उसके बाद आपका आईएसओ निकलने के बाद फ्लूइड और यूएफ स्टार्ट हो जाएगा। तो उसमें भी हम इस प्रकार सेट करेंगे इसका यूएफ गोल, यूएफ टाइम। तो ऑटोमेटिक आपका जैसे आपका एक लीटर अपने यूएफ गोल रखा है इसमें और इसका टाइम लगाते हैं, जैसे अपन ने दो घंटे टाइम रख दिया तो 500 ये इसका यूएफ रेट हो गया। तो उसके हिसाब से आपका क्या होता है, यूएफ गोल निकलने के बाद ऑटोमेटिक यूएफ आपका टाइम स्टार्ट हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली वहीं से मशीन द्वारा ऑटोमेटिक आपका आईएसओ स्टार्ट बंद हो जाएगा और यूएफ चालू हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम आईएसओ लगाते हैं और इस प्रकार पेशेंट का फ्लूइड ओवरलोड निकालते हैं। आपको इस ग्राफ में दिख रहा होगा कि आपका जो होता है आईएसओ होगा वो एक घंटे चलेगा, इसके बाद आपका जो यूएफ स्टार्ट हो जाएगा। इस प्रकार आपको दिखाई दे रहा होगा। आगे बात करते हैं हम आपको जो आईएसओ कैंसिल कैसे करते हैं। आपको सिस्टम पैरामीटर पर जाना है, पैरामीटर्स पर देखने के बाद आपको प्लस का आइकॉन दबाना है, इसके बाद कंफर्म कर देना है। तो इस प्रकार आपका यूएफ और आईएसओ गोल दोनों कैंसिल हो जाएंगे।